तो आज हम देखने वाले हैं द्वंद्व समास के बारे में। नाम से स्पष्ट है, द्वंद्व लिखेंगे तो द्वंद्व में दोस्तों क्या हो रहा है यहाँ पर? दोनों पद प्रधान होते हैं। दोनों पद प्रधान होते हैं मतलब कि पूर्व पद भी क्या होता है? प्रधान होता है। उत्तर पद भी दोस्तों क्या होता है? प्रधान होता है। तो पूर्व पद हमने क्या देखा? एक नंबर। उत्तर पद मतलब दो नंबर। दोनों पदों क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। और दोनों में क्या होती है दोस्तों? प्रतिस्पर्धा होती है। प्रतिस्पर्धा मतलब कंपटीशन होती है। जैसे कुछ एग्जांपल देखें मतलब कि क्या होता है? दोनों पद प्रधान मतलब कि दोनों मुख्य मुख्य पद होते हैं, दोनों हेड होते हैं, समझ लीजिएगा। तो इसमें प्रयोग अधिकतम क्या होता है दोस्तों? और का प्रयोग किया जाता है, अथवा का प्रयोग किया जाता है, या का प्रयोग किया जाता है, एवं का क्या किया जाता है, और दोनों में कंपटीशन होता है। जैसे बात करें भाई और बहन तो भाई और बहन दोस्तों ये आ, समस्त पद हो गया। जब इनका हम क्या करेंगे, विग्रह करेंगे, इनको बांटेंगे यानी कि फैलाएँगे, तो क्या बनेगा? भाई और बहन का, सॉरी, भाई बहन का ये समस्त पद हो गया, और इसको हम क्या करें, बिखेरेंगे तो भाई और बहन ये बन जाएगा। गंगा यमुना, तो गंगा यमुना का जब विग्रह करेंगे तो क्या बनेगा? गंगा और यमुना। पाप पुण्य, पाप और पुण्य। दाल भात, दाल और भात। खरा खोटा, खरा और खोटा। माँ बाप, माँ और बाप। आगा पीछा, आगे और पीछे। आचार विचार, आचार और विचार। शुभ लाभ, शुभ लाभ। दिन रात, दिन और रात। शुभ लाभ, शुभ और लाभ। तो दोस्तों यहाँ पर आप समझ रहे होंगे कि व्यक्तियों के बीच क्या हो रहा है, द्वंद्व हो रहा है। द्वंद्व मीन्स कंपटीशन हो रहा है। अरे जैसे भाई बहन, तो भाई अलग नहीं मान रहा, बहन अलग नहीं मान रही, भाई और बहन, भाई का अपोजिट जस्ट क्या बनेगा? बहन। गंगा का क्या बनेगा? यमुना। पाप का पुण्य, दाल का भात, खरा का खोटा, माँ का बाप। तो ये आप समझ रहे होंगे कि दोनों के बीच में क्या हो रही है, प्रतिस्पर्धा हो रही है, यानी कि दोनों के बीच में क्या हो रहा है, कंपटीशन हो रहा है। और यहाँ पर मैंने द्वंद्व समास के इसमें क्या बताया कि दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, मेन होते हैं, मुख्य मुख्य होते हैं दोनों। जैसे भाई है तो भाई पूर्व पद हो गया और बहन क्या हो गया, उत्तर पद हो गया। तो भाई भी दोस्तों मेन है, प्रधान है, और बहन भी क्या है, प्रधान है। जब इसका विग्रह करेंगे तो भाई और बहन बन जाएगा। गंगा और यमुना, पाप और पुण्य, दाल और भात। तो ये समझ चुके होंगे कि इनके बीच में क्या होती है, प्रतियोगिता होती है, यानी स्पर्धा होती है। और इसकी परिभाषा देखते हैं। जैसे द्वंद्व समास में क्या कहा गया कि जिस समस्त पद के दोनों पद प्रधान हो तथा विग्रह करने पर और अथवा या एवं लगता हो, वहां पर क्या लगता है, द्वंद्व समास कहलाता है। और जैसे इसकी पहचान यह है कि दोस्तों इसमें हाइफन यानी कि योजक चिन्ह का प्रयोग अधिकतम किया जाता है, जैसे माता और पिता, माता पिता। फिर बात करें नदी नाले तो नदी और नाले। पाप पुण्य तो पाप पुण्य का हम संधि संधि नहीं, विग्रह करेंगे, समास विग्रह करेंगे तो पाप और पुण्य। सुख दुख, सुख और दुख, गुण दोष तो गुण और दोष, देश विदेश, देश और विदेश, उच्च नीच तो ऊंच और नीच दोस्तों ये क्या है, दोनों पद क्या है, प्रधान है और दोनों एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, कंपटीशन कर रहे हैं। उच्च नीच, ऊंच या नीच, आगे पीछे, आगे और पीछे, राजा प्रजा, राजा और प्रजा, नर नारी तो नर भी एक मुख्य पद है और पूर्व पद हो गया, नारी भी क्या है, उत्तर पद है, लेकिन ये दोनों क्या है, प्रधान है। नर और नारी ना, नर नारी का क्या बनेगा, नर और नारी, खरा खोटा, खरा या खोटा, राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण, ठंडा गरम, ठंडा या गरम, छल कपट, छल और कपट, अपना पराया, अपना और पराया। तो ये दोस्तों हो गए और कुछ स्पेशल है जिनके बारे में हम बात करें कि ये एग्जाम्स में आते हैं, आप इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जैसे धर्माधर्म, तो धर्माधर्म में क्या रहेगा, धर्म और अधर्म, पापा पाप, पापा पाप, पाप और अपाप, पाप और अपाप, लाभालाभ, लाभ और अलाभ। दोस्तों ये हमने पढ़ा और पहचान इसकी है कि द्वंद्व समास में ये दोनों पदों का संज्ञा, सर्वनाम अथवा क्रिया होना चाहिए, तो वो क्या कहलाता है, द्वंद्व समास। द्वंद्व समास के बारे में हमने देखा कि जहां पर क्या होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं और इसके बीच में योजक चिन्ह क्या लगे रहते हैं, और अथवा या एवं विग्रह करते समय। और दोनों में क्या होता है दोस्तों, कंपटीशन होता है और दोनों पद प्रधान होते हैं, यानी कि दोनों पद को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट वाले को पूर्व पद और दूसरे वाले पद को उत्तर पद कहते हैं। तो दोनों क्या है, प्रधान होते हैं। प्रधान का मतलब क्या होता है कि दोनों जो पद है, प्रधान खंड का मतलब हो कि अर्थ का बल पड़े, उसे हम क्या कहते हैं, प्रधान खंड। और गुण खंड किसे कहते हैं, जो अर्थ का बल नहीं पड़ता उसे हम गुण खंड कहते कहते हैं। तो द्वंद्व समास में दोनों में प्रतिस्पर्धा होती है, कंपटीशन होता है, दोनों मेन मेन बॉस होते हैं, मुख्य होते हैं और दोनों पद प्रधान होते हैं, और अथवा या एवं का प्रयोग किया जाता है। ये आप समझ चुके होंगे। मिलते हैं नए लेक्चर के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।